Hello students, welcome to the Abhimanyu IAS. So Target IAS 2021 में आप सभी का स्वागत है स्टूडेंट्स। और हम लोग इन सेशंस के अंदर Current Affairs को कवर अप कर रहे हैं, और वो Current Affairs जो आपको आपके Prelims प्लस Mains में बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहेंगे। याद रखें, बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि हम लोग यहां पे मोर देन वन ईयर से भी ज़्यादा के Current Affairs को कवर अप कर रहे हैं। वो Current Affairs March 2020 से अप्रैल 2021 के Current Affairs, और हम लोग इनको कवर अप करेंगे 70 Days के अंदर स्टूडेंट्स। 70 Days मतलब बिफोर द Prelims ऑफ 2021 हमारा ये सेशन बहुत ही बढ़िया ढंग से खत्म हो जाएगा। क्लियर है ना? <clears throat> हम लोग यहाँ पे हर एक न्यूज़ को प्रॉपर एनालिसिस से कर रहे हैं और उसको काफ़ी बारीकी से कर रहे हैं, डिटेल में कर रहे हैं, ताकि कोई भी हमारा कॉर्नर ना छूट पाए। क्लियर है? और यही चीज़ें आपको यूपीएससी के अंदर बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगी, even in the Prelims and your Mains. Okay, और अभी तक के हमने माय डियर स्टूडेंट्स 21 लेक्चर्स को कवर अप किया है, जिसके अंदर मार्च, अप्रैल और मई एंड जून 2020 के Current Affairs को कवर अप कर लिया। हमारा ट्वेंटी फर्स्ट लेक्चर जुलाई 2020 के Current Affairs के ऊपर रहा है, यानी कि अभी तक का हमने जुलाई के ऊपर सिर्फ एक लेक्चर लगाया Current Affairs का। और जो आज का हमारा सेशन होगा ट्वेंटी सेकेंड लेक्चर, वो भी <clears throat> जुलाई 2020 के Current Affairs के बेसिस पे ही रहेगा। मतलब अब हम लोग जुलाई के ऊपर फोकस कर रहे हैं। क्लियर है ना? और मैंने कई स्टूडेंट्स के कमेंट्स को भी देखा है। जी बिल्कुल माय डियर स्टूडेंट्स, ये आपका कॉन्टिन्यूटी में रहेगा 70 Days के लिए, जब तक हम अपना टारगेट अचीव ना कर ले, मतलब अप्रैल 2021 का जो टारगेट है Current Affairs कवर अप करने का, उसको अचीव ना कर ले, तब तक ये सेशन कॉन्टिन्यूटी में रहेगा आपके पास। बस आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप मेरे साथ बने रहें और मैं आपको Current Affairs में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने दूंगा, <clears throat> क्योंकि एस्पिरेंट्स को सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम्स Current Affairs में ही आती है कि इतना ज़्यादा Current Affair रहता है कि उसको कवर अप किस तरीके से किया जाए। क्लियर है ना? तो बस आप मेरे साथ बने रहें। क्लियर? और अगर मैं अपना इंट्रोडक्शन दूं तो, तो myself Karan Agarwal, I am the current affairs mentor in the Abhimanyu IAS. तो स्टूडेंट्स, मैंने एक दो चीज़ें और नोटिस की हैं PDF को लेकर, स्टूडेंट्स में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम है। माय डियर स्टूडेंट्स, जब भी आप लोग कोई सेशन देख रहे हैं तो उसके डिस्क्रिप्शन में एक लिंक प्रोवाइड किया गया है जहां पे आप लोग उसी सेम सेशन का PDF डाउनलोड कर पाएंगे। तो आपको हर एक सेशन का PDF हर एक सेशन के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक गिवन है, वहां से आप लोग PDF को डाउनलोड कर सकते हैं। क्लियर है? <clears throat> तो हम लोग आज का अपना ये सेशन शुरू करते हैं। तो लीजिए, हमारी आज की सबसे पहली न्यूज रहेगी प्राइवेटाइजेशन ऑफ द रेलवेज। <clears throat> शुरू करते हैं, और ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है for the GS paper 3, general studies paper 3 के लिए हमारी पहली न्यूज इंपॉर्टेंट रहेगी। और वो किस तरीके से देखते हैं, यहां लिखा the ministry of railway has taken the first step, तो उन्होंने सबसे पहला कदम उठाया toward the privatisation of the railway. अब एक कंसेप्ट है, हमें ये प्राइवेटाइजेशन ऑफ द रेलवे क्यों करना पड़ा, एक बात याद रखें, एक तो काफी ज्यादा लॉस जा रहा है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को, दूसरा जो ट्रेन की मैनेजमेंट है, मैनेजमेंट इन द सेंस जो भारत के अंदर आपको रेलवे सिस्टम दिखता है वो प्रॉपर टाइमिंग में करने के लिए, ठीक है, उसको और ज़्यादा बेहतरीन मतलब एडवांसमेंट लेकर आने के लिए, ये सारी चीज़ें करते हुए भारत के <clears throat> रेलवे मंत्रालय ने बोला क्यों ना हम लोग अब रेलवेज को प्राइवेटाइजेशन किया जाए। अब स्टूडेंट्स एक कंसेप्ट आपसे डिस्कस करता हूं, ऐसा कभी नहीं होता है कि डायरेक्टली आप लोग एक मंत्रालय को लेकर प्राइवेटाइजेशन कर दोगे, उसके लिए पहले ट्रायल्स चलते हैं। तो भारत के अंदर अभी हमने न्यूज़ पढ़ना शुरू नहीं किया, बट आपसे मैं एक शेयर बात कर लेता हूं जो आपको Prelims के लिए शायद इंपॉर्टेंट रह सकती है, ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं बट आ सकता है कि भारत के अंदर ऐसी सबसे पहली कौन सी रेल थी जिसको सबसे पहले प्राइवेटाइज के रूप में चलाया गया। याद रखें वो कौन सी ट्रेन थी माय डियर स्टूडेंट्स, वो थी आपकी तेजस एक्सप्रेस। तो तेजस एक्सप्रेस सबसे पहली एक आप लगा सकते हो कि ये एक ऐसी ट्रेन चलाई गई थी ट्रिपल पी मॉडल के तहत, मतलब public private partnership. Public private मतलब पब्लिकली ये था कि जो ये आपकी तेजस चलेगी रेलवे ट्रैक पे चलेगी, वो ट्रैक भारत सरकार का होगा। प्राइवेट का मतलब उसको चलाने की जिम्मेदारी किसकी होगी, अगर प्राइवेट की होगी, ठीक है ना। और ये इन दोनों के बीच में क्या हुई थी, पार्टनरशिप हुई थी। तो ये एक प्रैक्टिकल किया गया था। <clears throat> अब शुरू करते हैं। यहां लिखा कि first step toward the privatisation of the railway by inviting request for the qualifications to private players for the operation of the passenger train services. याद रखें इनविटेशन किसको दिया गया, आरएफक्यू को, मतलब रिक्वेस्ट फॉर द क्वालिफिकेशंस। यहां पे लिखा अब इस स्कीम के तहत 151 मॉडर्न ट्रेन्स will be introduce. कितनी भारत के अंदर कितनी रेलवेज ट्रेन्स, मॉडर्नाइज ट्रेन्स को इंट्रोड्यूस किया जाएगा, 151 मॉडर्न ट्रेन्स को इंट्रोड्यूस किया जाएगा। <clears throat> And 109 pairs of route will be planned. और वो 151 आपकी मॉडर्नाइज ट्रेन्स कौन से ट्रैक्स पे या फिर कौन से रूट्स पे चलेंगी, 109 रूट्स पे चलेंगी पेयर्स में, will be planned out for the private train operations. Clear है, पहले दो पॉइंट्स हमारे क्लियर हो गए। यहां लिखा the train sets have to be brought by the private operators and maintained by them, बिल्कुल ठीक है। यहां लिखा जो, जो फेयर्स है, जो किराया है in the private train will be competitive, अब ये कंपटीशन में रहेगा, and prices on the other modes of transport like airlines, buses have to be kept in the mind while fixing the fares. तो हर एक प्राइवेट <clears throat> को बोला गया है कि आप लोग अगर कोई भी ट्रेन को चला रहे हैं तो उसका जो किराया रखा जाएगा वो एयरलाइंस, बसेस और अदर व्हीकल्स को देखते हुए, दिमाग में रखते हुए उसका किराया फिक्स किया जाएगा। यहां पे लिखा कि जब private partnership, participation in passenger trains operations will only be 5% of the total operation of the railway. अरे कंसेप्ट देख लें यहाँ पे, ये मैं इंपॉर्टेंट यहाँ पे मार्क करता हूं। इस तरीके का डाटा यूपीएससी मांगता है आपसे, ये क्रक्स है इस न्यूज का। कहते जो प्राइवेट पार्टनर पार्टिसिपेशन हो रहा है पैसेंजर ट्रेन्स के अंदर वो सिर्फ 5% है, 5% of the total operation of the railway, और बाकी बचा 95% of, of the trains will still be run by the Indian Railways. तो आ गया ना कंसेप्ट। अब भारत सरकार अपने 100% रेलवे में से 5% रेलवे प्राइवेटाइज करने जा रही है, पूरा नहीं कर रही है। ये आपको Prelims प्लस Mains के लिए, दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है, याद रखें, ठीक है ना। नेक्स्ट है, कहते हैं the project will bring private sector investment of 30,000 crore. अरे 5% का जो भारत सरकार प्राइवेटाइज करने जा रही है रेलवे को, तो उसके अंदर निवेश करने के लिए 30,000 करोड़ रुपए का खर्चा आ रहा है। किसका? प्राइवेट सेक्टर का। क्लियर? आगे है, यहां पे लिखा कि अकॉर्डिंग टू द 2019 से 20 जो एक साल का हमारे पास डाटा आया कि द रेलवेज फेयर्ड 8.4 बिलियन, मतलब 840 करोड़ पैसेंजर्स इन 2019 से 20। About 5 crore passengers could not be accommodated, meaning their wait listed tickets were dropped. अरे कंसेप्ट देखें आप लोग, कितनी वेटिंग लिस्ट ड्रॉप की जाती हैं एक साल के अंदर। ये डाटा हमारे पास भारतीय रेलवे के द्वारा आया, ठीक। नेक्स्ट आता है कि ड्यूरिंग द बिजी सीजन, अब बिजी सीजन कब रहता है? एक तो समर सीजन होता है, nearly 13.3% passengers were not be able to get confirmed reservation. Again data important रहेगा। अरे बिजी सीजन्स आप समर सीजन्स बोल सकते हो, इवन योर फेस्टिवल सीजन्स भी आप बोल सकते हो। अगर मैं बात करूं नॉर्दर्न रेलवेज की, नॉर्दर्न रेलवेज का जो सबसे बड़ा आपको जोन मिल जाएगा वो आपको कहां पे मिलता है? न्यू दिल्ली में मिलता है, न्यू दिल्ली में नॉर्दर्न रेलवे जोन्स का। अब न्यू दिल्ली के अकॉर्डिंगली पर्सपेक्टिवली हम लोग ये बोल सकते हैं कि सबसे बिजी शेड्यूल नॉर्दर्न रेलवेज का कब रहता है? छठ पूजा पे रहता है। याद रखें ये छोटे छोटे कंसेप्ट हमने समझ भी बोल दिया, इवन फेस्टिवल्स पे भी होता है कि 13.3% का जो पैसेंजर्स हैं उनको कंफर्म टिकट नहीं मिल पाती है। इंडक्शन ऑफ, अब जो कंसेप्ट आया इसको एडिशन करना है मॉडर्न टेक्नोलॉजी को रेलवेज के अंदर, and the reduction in the transit time. अरे कंसेप्ट हो गया, एडिशन कर दिया मॉडर्न टेक्नोलॉजी का और माइनस क्या करना है, जो टाइम पर ट्रेन्स नहीं आ पाती या चल पाती उस चीज को, and the demand supply deficit in the train tickets. Clear है स्टूडेंट्स यहां तक? कोई डाउट है तो प्लीज आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें।
आगे बढ़ते हैं हम लोग। <clears throat> अब मैंने यहाँ पे कटिंग यूज की है न्यूज़पेपर की, तो यहाँ पे लिखा कि 151 number of trains to be operated over the 109 routes, ये अभी हमने रिसेंटली पढ़ा इसको, और 30,000 करोड़ का एक्सपेक्टेड इन्वेस्टमेंट है। अरे भारत सरकार नहीं कर रही है, भारत सरकार नहीं करेगी, कौन कर रहा है? प्राइवेट सेक्टर करने जा रहा है। और प्राइवेट सेक्टर कितने परसेंट के लिए आ रहा है? 5% के लिए आ रहा है। मतलब अभी भी 95% किसके पास रहेगा? अरे ये तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास रहेगा स्टूडेंट्स। क्लियर है? 35 year concession period for the private operator. अब ये लो जो 5% प्राइवेट सेक्टर के पास भारतीय रेलवेज का हिस्सा रहेगा वो 35 इयर्स के लिए एक फिक्स टेन्योर रख दिया कि पैंतीस साल तक आप लोगों ने चलानी है ट्रेन को। यहां पे लिखा जो बिड है वो फाइनलाइज कर, कर दी जाएगी अप्रैल 2021 तक। First train to be start operation in the April 2023। Companies to be pay fixed haulage charges for the path station assessed to the railway infrastructure and electricity consumed. Concept देखते हैं, दे, देखें आप लोग, कहते हैं in addition share of revenue will go to railways. अब कंसेप्ट देखें, हालांकि 5% प्राइवेट सेक्टर ने निवेश कर दिया, बट उसमें से जो इनकम आमदन आएगी वो share, share of revenue will go to railways based on which bidding will takes place. Clear है यहां तक, कोई डाउट तो नहीं है? आगे देखते हैं बेनिफिट्स क्या है। अरे हमें कोई भी चीज अगर करनी है, अब कंसेप्ट आ गया ये न्यूज आई ही क्यों, तो उसी के लिए तो कोई भारत सरकार को कोई ना कोई बेनिफिट हो रहा होगा। तो ये एडवांटेजेस आप लोग अपने Mains पेपर में बहुत अच्छे तरीके से यूज कर सकते हो। अगर आपको सपोज ये पेपर आता है पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मॉडल के ऊपर, कोई भी कंसेप्ट ले सकते हो आप लोग, तो उसका अगर पेपर में आता है पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मॉडल, तो you have to use your privatisation of railway example ना, तो वो एग्जाम्पल में आप लोग उसके बेनिफिट्स लिख सकते हो। हमें तो भारत सरकार के लिए पॉजिटिव पॉइंट्स चाहिए होते हैं, तो वो अपने पास है। यहाँ पे लिखा एक तो कंफर्म टिकट्स मिलेंगी, ट्रेन जल्दी चलेगी पैसेंजर वाली, reduction in the maintenance cost, cost of the train coaches, जो गाड़ी के बोगी की होती है उसको मेंटेन करने में पैसे कम लगेंगे। The train coach now required maintenance after they ran 4000 kilometre. अब कंसेप्ट है यहाँ पे, जो एक ट्रेन का एक बोगी होती है वो 4000 किलोमीटर चलने के बाद उसकी मेंटेनेंस लगती है। बट मॉडर्न कोच, अब जो नए जमाने के कोचेस आएंगे, would need maintenance, maintenance after every 40,000 kilometres. अरे कंसेप्ट देख लें आप लोग, अब की जो ट्रेन है उसकी एक बोगी 4000 किलोमीटर चलने के बाद मेंटेनेंस मांगती है, बट जो मॉडर्न टेक्नोलॉजी की आ रही है वो 40,000 किलोमीटर चलने के बाद मेंटेनेंस मांगेगी। तो मतलब क्या हो गया, 10 गुना ट्रेवल करने के बाद तो मेंटेनेंस कॉस्ट बहुत कम हो गई।
और वंस और ट्वाइस इन 30 डेज, ठीक है। यहाँ पे लिखा provide revenue to the railway for the future operation. अब ठीक है ना, भारत सरकार का जो रेलवे मंत्रालय उसके लिए तो पैसा जनरेट करेंगे ये लोग। कहते हैं the private entity will pay the railways fixed haulage charges, energy charges as per the actual consumptions and share in the gross revenue determined through the bidding process. बिल्कुल ठीक है। यहां पे लिखा ये क्या चीज है, अभी हमने पढ़ा था ना आरएफक्यू क्वालिफिकेशंस के ऊपर, has been issued under the Make in India। अब कंसेप्ट देख ले, यहां पे आ गया मेक इन इंडिया, तो मैं इसको भी लिख सकता हूं आत्म भारत निर्भर भारत, तो उसी के ऊपर अंदर ये तहत भी हो सकता है, पॉलिसी है। So coach would have to be manufactured in India. अब यहां पे अगर आप लोग कंसेप्ट लगाएं थोड़ा सा मेरी हेल्प कर पाएंगे माय डियर स्टूडेंट्स। आपसे क्वेश्चन पूछता हूं, यहां पे लिखा कोच वुड बी मैन्युफैक्चर्ड, तो आप लोग बता पाएंगे क्या कोच कहां पे भारतीय रेलवेज के लिए बनते हैं? एनीवन? तो मैं बताता हूं आपको, नंबर वन आपके बनते हैं पंजाब में। पंजाब में कहां पे? पंजाब में आपके बन जाएंगे कपूरथला में, सबसे बड़ा रहता है। और सेकंड नंबर पे आपके कहां पे बनेंगे? सेकंड नंबर पे आपका बेंगलुरु में बनेगा। क्लियर है, कोई डाउट तो नहीं है? आगे चलते हैं। यहां पे लिखा this will create jobs and the utilization of the local components in the manufacturing. Clear? आगे बढ़ते हैं। <clears throat> अब हमारी नेक्स्ट न्यूज रहती है आज की कि economic measures by the Indian against China, वो क्या चीज है आप देखते हैं, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है जीएस पेपर 2 के लिए। तो शुरू करें यहां पे। ओके, यहां पे लिखा कि India is considering a range of economic measure. अब भारत ने कंसीडर किया रेंज। अब कंसेप्ट होता है, एक तो लिख दे कि इकोनॉमिक मेजर, ठीक है, इकोनॉमी को मेजर करना है। अब रेंज है कि कहां कहां तक हम लोग इसको मेजर करते हैं, भारत वो कंसीडर कर रहा है। और क्यों कंसीडर कर रहा है, ताकि ये न्यूज क्यों बनी? अरे एम क्या था, मुद्दा क्या था? एम ये है कि जो चाइना की फर्म्स हैं, चाइना की छोटी छोटी कंपनीज लगा लो, बड़ी कंपनीज लगा लो, amid the border tension between the two countries, ताकि हम लोग अपना वही आ गया आत्मनिर्भर भारत, सेल्फ रिलायंट, तो उसी पे तो ये न्यूज फिर से आ गई। बॉर्डर टेंशन को देखते हुए भी भारत ने रेंज ऑफ इकोनॉमिक मेजर शुरू कर दी करने। कोई दिक्कत तो नहीं है यहाँ पे आप लोगों को? अब what do you mean by, what do you mean by Chinese firms amid the border tension between the two countries? अगर थोड़ा सा इसके ऊपर डाटा ऐड ऑन किया जाए, आप लोगों ने, मैं अभी यहाँ पे दो पॉइंट्स लिखूंगा और आपने दोनों के दोनों पॉइंट्स के ऊपर एक अलग से न्यूज पढ़ रखी है, याद रखें वो कौन-कौन सी न्यूज है। सबसे पहले इससे बेनिफिट क्या रहता है स्टूडेंट्स, आपकी रिवीजन हो जाएगी फिर से। सबसे पहले आता है न्यूज में दारबुक श्योक दौलत बेग ओल्डी मतलब डी बी ओ रोड। अरे कंसेप्ट याद में आ गया जी सर, कंसेप्ट याद में आ गया। यहाँ पे नंबर वन वाला पॉइंट जो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने ये सड़क बनाई। दूसरा न्यूज हमने ये पढ़ लिया था, कैलाश मानसरोवर यात्रा लेक यात्रा रूट था। तीसरी न्यूज इसके ऊपर ये बन गई थी जो नेपाल ने इंडिया को बोल दिया था अपने मैप के अंदर, पॉलिटिकल मैप में, कि Kala Pani Lipulekh is under the Nepal territory, जो हमने पढ़ा था। तो ये सारा कंसेप्ट आपको याद आ गया। अब दूसरा क्या था, स्टैंड ऑफ को लेकर यहाँ पे लिखा ना बॉर्डर टेंशन, तो वो क्या है, यहाँ पे लिख सकते हो आप लोग कि stand off in Ladakh appear to have been triggered by China to obstruct border infrastructure, to obstruct border infrastructure upgradation activity किसके द्वारा? अरे भारत के द्वारा। किसके द्वारा? भारत के द्वारा। तो ये आपका अब मेरे अकॉर्डिंगली पॉइंट क्लियर हो जाना चाहिए कि China's firm amid the border tension between the two countries के ऊपर क्या मुद्दा है वो हमने देखा अभी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। यहां पे लिखा अब भारत ने बैन कर दिया था 59 चाइनीज ऐप को, is one of the economic measure taken by India. अब कंसेप्ट देख लें कि हमने देखा इकोनॉमिक मेजर को भारत कंसीडर कर रहा है, तो उसके तहत इंडिया ने चाइना की 59 चाइनीज ऐप को बैन कर दिया। With other measures likely to follow if tension along the LAC। अरे लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल कितने किलोमीटर का है? 3488 किलोमीटर का है। तीन सेक्शंस में, वेस्ट में, मिडल में और ईस्ट में हमने पढ़ लिया था। कंटिन्यू विदाउट डिसएंगेजमेंट, क्लियर है यहां तक। नेक्स्ट आया कि इंडिया वांट्स, अब भारत क्या चाहता है, to indicate that China can not continue trade and investment relations. अब भारत ने यह दिखा दिया कि China can not continue trade and the investment relations as normal, अब नॉर्मल नहीं रहेंगे अगर China does not agree to return the status quo of April before its incursions along the LAC begin. Clear है यहां तक? ये आपका Prelims में इंपॉर्टेंट है, याद रखें। यहां पे है it is also increasing scrutiny of Chinese investment in many sectors. अब वो कौन कौन से सेक्टर्स हैं? कहते हैं weighing a decisions to keep out Chinese company including the 5G trial. अब कंसेप्ट देख लें, हमें बाहर करना है, वेइंग अ डिसीजन, कुछ ऐसे हमें मतलब डिसीजंस लेने हैं कि to keep out Chinese companies including जिसके अंदर लिखा गया 5G trials. अब what do you mean by 5G trials? Just give me a minute my dear students, तो हम लोग इसके ऊपर भी एक बार डिस्कस कर लेते हैं।
यहां पे लिखा 5G है, बेसिक चीज, बट नोट कर लेना अगर किसी भी स्टूडेंट को इसके ऊपर प्रॉब्लम आ रही है तो 5G का मतलब क्या रहता है कि एक next generation of mobile network beyond long term evolution, मतलब LTE है ये आपका long term evolution mobile network. Clear है स्टूडेंट्स यहां तक? आगे देखते हैं, इसी के अंडर 5G के अंदर यहां पे लिखा कि मोर एक्सटेंसिव कनेक्टिविटी मिलेगी with the help of 5G। ये इंपॉर्टेंट है हम लिए, हमारे लिए। कभी कभी कॉल ड्रॉप हो जाता है तो वो नहीं हो पाएगा। अच्छा, using much lower power, power consumption में बहुत कमी होगी विद एक्सटेंडेड बैटरी लाइफ। ये 5G की एडवांटेज है। इवन मैं यहां पे अब थोड़ा सा कलर चेंज करके आप लोगों को दिखाना चाहूंगा एक इंपॉर्टेंट कि 5G का बेनिफिट क्या है। एमिटिंग लेस रेडिएशंस, ये इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है 5G के लिए। अब भारत ने चाइनीज कंपनी को भी दूर रखना शुरू कर दिया, यहां पे ये लिखा हुआ है क्यों, economic measures by the India against China, clear. अब recently union minister for the roads and transport and highways कौन है, नितिन गडकरी जी हैं, हैड हैज अनाउंस, उन्होंने अनाउंसमेंट की that Chinese companies would not be allowed to take part in road projects. Clear है स्टूडेंट्स यहां तक? आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आया कि in India China economic relations trade is lopsided in, किस तरफ है, वो है आपका China favour as China exports to India. Concept देखें, इंपॉर्टेंट है, याद रखें कि China's favour as China exports to India account for less than 3% of its overall export. याद रखें ये चीज आप लोग। तो इसके कारण क्या है, thus China could inflict immediate economic pain. तभी तो चाइना को अगर हम लोग एक्सपोर्ट इंपोर्ट कम कर रहे हैं चाइना की तरफ से, है ना, तो क्या होगा, इमीडिएट इकोनॉमिक पेन किसको होगा, चाइना को हो रहा है। If it choose to in 2019 से 20 India's import from China accounted for the 65 billion dollars out of two-way trade of 82 billion dollars. Clear?
तो आप लोग देख सकते हैं हम लोग किस तरीके से धीरे धीरे स्टेप्स ले रहे हैं इकोनॉमिक मेजर्स को लेकर अगेंस्ट चाइना। क्लियर? एकदम से भी नहीं नहीं हम लोग स्टेप्स को बहुत बड़ा स्टेप ले सकते, तो धीरे धीरे करके हम लोग उसको कम कर रहे हैं। एक तो ये कंसेप्ट आ गया, दूसरा हम लोग फिर भी ये चाहते हैं कि भारत आत्मनिर्भर बढ़ जाए, तो उसी के लिए भी बेनिफिट रहेगा। इवन यहाँ पे लिखा कि इंडिया रिमेन डीपली डिपेंडेंट, अब भारत आपका बहुत ज्यादा डिपेंडेंट है कुछ चाइना के सामान के ऊपर, गुड्स के ऊपर, whether they are procured from China और थ्रू अदर कंट्रीज। हालांकि वो डायरेक्टली या चाइना से मंगवा लिया जाए या फिर हम लोग कोई और कंट्री से मंगवाए, बट वो मैन्युफैक्चर चाइना में ही होता है। क्लियर? यहां पे लिखा on the investment front Chinese investment in India. अब कंसेप्ट आ गया चाइना की जो इन्वेस्टमेंट है भारत के कुछ टेक्निकल ग्रुप्स में, India tech startup has cross, तो चाइना ने कितना निवेश कर दिया भारत की कंपनीज के अंदर, टेक्निकल कंपनीज के ऊपर, वो कर दिया ज्यादा हो चुका है, फोर बिलियन डॉलर से ऊपर भी हो चुका है। Spanning major investment in companies including Bharat की पेटीएम जो एनपीसीआई के अंडर आती है, Swiggy, Ola and the Flipkart. Again important, again आप लोग इसको इंपॉर्टेंट बोल सकते हो, याद रखें, ठीक है ना। नेक्स्ट आता है, अब अगर मैं कंसेप्ट देखूं ना तो H D F C bank के अंदर भी चाइना ने बहुत बड़ा निवेश किया है, तभी तो हमने उसके बाद एक कंसेप्ट पढ़ लिया था, एक न्यूज पढ़ ली थी, बताएंगे आप लोग। अरे भारत का जो भी नेबर कंट्री है हम लोग उसको डायरेक्ट एफडीआई के अंदर नहीं लेकर आएंगे। डायरेक्टली हम लोग क्या करते हैं कि जो भारत का नेबरिंग कंट्री है उसको अगर एफडीआई में इन्वेस्टमेंट करना है तो वो पहले भारत सरकार से परमिशन लेगा, फिर वो एफडीआई के अंदर इन्वेस्टमेंट करेगा, निवेश करेगा। बट जो नॉन नेबरिंग कंट्रीज है वो डायरेक्टली निवेश कर सकती हैं, ठीक है, ये हमने पढ़ा है। नेक्स्ट देखते हैं, यहां पे लिखा द इकोनॉमिक मेजर्स जो भारत ने लिए taken by the India could potentially cost Chinese company billion of dollars. तो चाइना की कंपनीज को बिलियन ऑफ डॉलर्स का नुकसान हो रहा है in contracts and the future earnings. Clear यहां तक? आगे बढ़ते हैं। अब टिकटॉक है जो चाइना की ऐप है जो भारत ने बैन कर दी थी, one of the 59 apps banned. India is the biggest overseas market with more than 100 million users. अब टिकटॉक के 100 मिलियन यूजर्स सिर्फ भारत के अंदर थे। Thus the app is anticipating a loss of more than 6 billion dollars का सिर्फ टिकटॉक टिकटॉक को ही ऐप को गया है लॉस भारत में बैन होने से। Most likely more than combined losses for all other Chinese companies behind the other 58 apps banned in India. ये कंसेप्ट क्लियर हुआ आप लोगों को? आगे बढ़े हम लोग। अब यहां पे लिखा आता है नेक्स्ट पॉइंट है कि चाइना हैज आस्क्ड इंडिया, अब चाइना ने भारत को क्या बोल दिया है, to review its recent economic measures to, कि भारत अब फिर से रिव्यू करे जो उसने स्टेप्स लिए अगेंस्ट चाइना को लेकर, अपने इकोनॉमी को लेकर, टेकन अगेंस्ट इट। कहते it has also stated that these economic measures are selectively and discriminatorily aimed at certain Chinese companies app. तो बोला गया चाइना की तरफ से जो भारत ने अब स्टेप्स लिए हैं वो चाइना के लिए ही अगेंस्ट जा रहे हैं और वो चाइना के कुछ पर्टिकुलर कंपनीज को ही टारगेट किया जा रहा है, going against the general trend of international trade and e commerce. Clear? लिखा कि it has also stated that such measures are not conducive to consumers interest and the market competitions in India. Even लिखा कि China's coercive actions are always selective and the focus on the targets. Concept देखें कि वो टारगेट को फोकस कर रहे हैं where the economic cost, cost of the coercing is low but the impact is high. ये आप चीजें थोड़ा सा ध्यान में रखें आप लोग, क्योंकि हमें डाटा चाहिए बहुत ज़्यादा लिखने के लिए पेपर में। तो आपको पता लगा कि भारत ने क्या-क्या कदम उठाए अपने इकोनॉमी को लेकर अगेंस्ट किसके, अपने नेबरिंग कंट्री चाइना को लेकर। बस यहाँ पे आप लोग ध्यान दें इस चीज़ के लिए, ठीक है। माय डियर स्टूडेंट्स, किसी को कोई भी डाउट रहता है ना तो रिक्वेस्ट है आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। मैं डेली बेसिस पे कमेंट्स पे एक्टिव रहता हूँ। सेकंड पॉइंट, अभी भी स्टूडेंट्स को डाउट है कि आप लोग PDF कहाँ से ले लें, तो जैसा कि अगर आप अभी भी सेशन देख रहे हैं तो उसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक प्रोवाइड है to download your PDF of that session. आपको डायरेक्टली वहां से डाउनलोडिंग लिंक मिल जाएगा, आप वहां से PDF को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। हम लोग आगे बढ़े, ओके, नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे, वेट अ मिनट। अब आते हैं अफेक्टेड कंट्रीज। अब साउथ कोरिया को क्या इफेक्ट पड़ गया? कहते China had boycott South Korean goods in 2016 and 17। क्यों? क्योंकि South Korea had deployed the US terminal high altitude area defence THAAD missile system. मैं आपको फिर से इसके ऊपर थोड़ा सा क्विक रिवीजन दे देता हूं, आप याद रखें। ये रहा यूएसए और ये रहा आपका जापान, याद रखें दिस इज योर जापान, ठीक है। और यहां पे रहा मेरा यूएसए, लेट से सपोज, और यहीं पे आपका आ गया माय डियर स्टूडेंट्स चाइना, और ये रहा आपका नॉर्थ कोरिया, और उसी के नीचे यहां पे आ गया साउथ कोरिया। अब ध्यान से सुने, हुआ क्या था, प्रॉब्लम्स क्या हुई। नॉर्थ कोरिया ने मिसाइल को टेस्ट किया जापान की तरफ, एक टेस्ट किया था। अब यहां पे जापान के पास यहां पे यूएसए का क्या है, मिलिट्री बेस।
और वो न्यूक्लियर मिसाइल को टेस्ट किया गया जापान की साइड। अब यूएसए ने ये थ्रेट को समझते हुए साउथ कोरिया के अंदर थाड सिस्टम को क्या कर दिया, डिप्लॉय कर दिया, ताकि अगर नॉर्थ कोरिया कभी भी न्यूक्लियर अटैक करता है यूएसए के ऊपर तो साउथ कोरिया के ऊपर जो उसका बेस है यूएसए का, तो वहां पे उन्होंने थाड को डिप्लॉय कर दिया against North Korea. Even THAAD system also help the South Korea अगर नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया के बीच में वॉर लगती है। अब चाइना अपोज कर रहा है कि थाड सिस्टम को साउथ कोरिया ने क्यों डिप्लॉय करवाया, तो इसी को लेकर ट्रेड वॉर हुआ, इसी को लेकर ट्रेड वॉर हुआ जो आज हम लोग न्यूज में पढ़ रहे हैं। तो क्या इफेक्ट्स पड़े, इवन ये देख सकते हो कि चाइना ने बायकॉट कर दिया था 2016 और 17 में थाड को लेकर, ट्रेड को लेकर। कहते अक्टूबर 2017 में South Korea had issued a list of assurance meant to clarify to China. तो 2017 में साउथ कोरिया ने एक लिस्ट जारी की जिसके अंदर चाइना को क्लैरिफाई किया गया that it would not expand the scope of the THAAD. Clear? आप इस तरीके से समझ सकते हो इंटरनेशनल रिलेशंस किस तरीके से बनते हैं और किस तरीके से बिगड़ते हैं। China had also placed curbs on tourism of South Korea, हमने ये भी देखा था, costing the country million of dollars in the tourism revenue. Clear है यहां तक? आगे बढ़ते हैं। जापान के अंदर क्या हुआ, यहां पे लिखा कि in 2010 China had restricted the exports of rare earth element to Japan. क्यों? लिखा a key ingredient for the many electronic industries following a collision near the dispute of, of East China Sea Island. अब कंसेप्ट देखते जाइए, ये मैं सारे का सारा डाटा आपके लिए इंपॉर्टेंट, मैं ये भी इंपॉर्टेंट मार्क कर रहा हूं, ये डाटा आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। अरे यही तो क्वेश्चन आपके Prelims में पूछे जा सकते हैं स्टूडेंट्स कि थाड को लेकर किन दोनों दो, देशों के बीच में प्रॉब्लम्स आ रही हैं। अच्छा, ईस्ट चाइना सी आइलैंड को लेकर जापान ने क्या रिएक्शंस दिए चाइना को और चाइना ने क्या रिएक्शंस दिए जापान को, तो ये क्वेश्चंस अराइज हो सकते हैं वहां पे। टू ईयर लेटर, दो साल बाद, mass protest organized by the China lead to boycott of Japanese brands and in some instance violence targeting J- Japanese branded cars and the stores. Clear? अब यहाँ पे आप फिलीपींस को लेकर कहते हैं डिस्प्यूट ओवर। अब फिलीपींस को लेकर कौन सा डिस्प्यूट है, वो बोलते हैं Scarborough Shoal in the South China Sea in 2012 lead to the China curbing imports on the bananas and restricting the tourism, costing the country millions of dollars in the revenue. Clear है? और ये जो मैंने आपके लिए यहाँ पे न्यूज कटिंग की है ना, ये भारत की इकोनॉमी को लेकर आई है, अगेंस्ट चाइना को नहीं है, याद रखें। इसको भी थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। जो अपने union finance minister Nirmala Sitharaman ji का कहना है कि likely to announce measures to deal with the economic impact of the COVID nineteen. Likely measures क्या है कि 15 lakh taxation threshold on the income of the non residentials, एक्साइज ड्यूटी हाइक कर दी गई थी। Decline in the global crude prices. अब क्या है, गवर्नमेंट में use this fiscal space to generate the funds as 1 rupee per litre duty hike on fuel yields, कितना 13,000 करोड़ का एनुअली का। क्लियर है? चलें आगे, हमारी नेक्स्ट न्यूज पे चलते हैं। अब हमारी नेक्स्ट न्यूज आती है कि USA China visa curbs over the Tibet issue. अब तिब्बत किसके अंडर आ रहा है? चाइना के अंदर आता है। तो वो यूएसए चाइना वीजा को लेकर जो बहुत बड़ी प्रॉब्लम्स हो रखी हैं तो उसके ऊपर चलते हैं। और ये आपकी न्यूज रहेगी इंपॉर्टेंट जनरल स्टडीज पेपर 2 के लिए। क्लियर? शुरू करें। यहां पे लिखा नंबर 1, कहते China has announced visa restriction. अब चाइना ने वीजा को लेकर रिस्ट्रिक्शंस लगा दी ऑन द पीपल जो यूएसए से हैं for behaving badly on the Tibet related issues. Concept पे फोकस रखना, ठीक है। कहते it is considered a retaliatory steps by the China. अरे रिटेलिएटरी स्टेप्स चाइना ने उठाए क्योंकि यूएसए ने पहले वीजा को कर्ब कर दिया। अब चाइना का रिएक्शंस क्या है वो कंसेप्ट बोला गया over USA visa restriction for certain group of Chinese officials. Clear? ये लिखते हैं यहाँ पे the move come as relations between. अब ये जो मूव आया बिटवीन चाइना एंड यूएसए को लेकर डिटीरियोरेट, सॉरी डेटियू डिटीरियोरेट ओवर ट्रेड। अब ट्रेड को लेकर प्रॉब्लम्स आएंगी, टेक्नोलॉजी को लेकर प्रॉब्लम आएगी, कोविड कोरोना वायरस पैंडेमिक को लेकर प्रॉब्लम आ रही है, and the national security law of Hong Kong को लेकर प्रॉब्लम आई। अरे हमने ट्रेड को देखा है, हमने टेक्नोलॉजी को देखा है, हमने कोविड नाइनटीन को पढ़ लिया, but my dear students what do you mean by national security law of the Hong Kong? इसके ऊपर थोड़ा सा मैं डाटा ऐड ऑन करने जा रहा हूं, प्लीज आप लिखें इसके ऊपर। हालांकि अपनी नेक्स्ट न्यूज भी इसी को लेकर आ रही है, याद रखिए। तो मैं यहां पे पहले ही डिस्कस कर लेता हूं कि what do you mean by national security law of Hong Kong. Please my dear students आप बने रहें, बस आप यहां पे बहुत तरीके से पढ़ें, हम यहां पे हर एक चीज को एक्सप्लेन मैनर से करते जाएंगे इसी तरीके से और हर एक मंथ को कवर अप करेंगे। तो शुरू करते हैं। National security law of the Hong Kong है क्या चीज? कहते हैं under the national security law a legal, a legal framework will be set up. क्यों किया गया? टू प्रिवेंट एंड पनिश, किस चीज को? To punish subversions, terrorism separatism, या फिर आप बोल सकते हो secessions and any foreign intervention. तो दिस इज योर, अरे this is your national security law of Hong Kong. By mistakenly वो पेज स्किप हो गया, हम आगे भी कंटिन्यू करते हैं। हमारा नेक्स्ट पॉइंट क्या है national security law of Hong Kong को लेकर? यहां पे लिखा गया स्टूडेंट्स की हांगकांग वॉज, ये थोड़ा सा मैं हिस्ट्री बताने जा रहा हूं आप लोगों को, was handed back to China. अरे हांगकांग को चाइना को ही दे दिया गया था, कब? फ्रॉम ब्रिटिश कंट्रोल, जब ब्रिटिश ने इसके ऊपर कंट्रोल कर लिया था इन 1997। याद रखें इस चीज को, बट अंडर एग्रीमेंट। अब एक एग्रीमेंट हुआ था, कहते विच वाज बेस्ड ऑन, अब वो एग्रीमेंट वो किस आधार पे बना था? ऑन मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कॉल्ड, क्या बोला गया? Called the basic law and thus so called one country. अरे अब कंसेप्ट देख लो, एक ऐसा एग्रीमेंट हुआ जिसके तहत बोल दिया गया कि आपका जो हांगकांग है अब वो एक कंट्री के रूप में आएगा, कि हांगकांग को डिक्लेयर कर दिया जाए एज अ वन कंट्री। वो कौन सा एग्रीमेंट था? वो था बेसिक लॉ था, और वो किसके ऊपर आधारित था? मिनी कॉन्स्टिट्यूशन के आधार पर था। हालांकि 1997 में ब्रिटिश से आज़ादी लेकर हांगकांग को बोल दिया गया था कि वो चाइना का ही पार्ट है। ठीक है, हम लोग आगे भी डिस्कस करते हैं। एक और पॉइंट यहां पे लिखते हैं, national security law of the Hong Kong के अंडर लिखेंगे, कहते अंडर द सेम एग्रीमेंट। अभी इसी एग्रीमेंट के तहत क्या चीज होती है, कहते Hong Kong had to enact its own national security law. अब कंसेप्ट देखें, वो अनेक्ट कर सकता है किसको? नेशनल सिक्योरिटी लॉ को। अरे इसी मिनी लॉ के आधार को रखते हुए कहते this was set out in article, कौन सा कानून है? आर्टिकल 23 ऑफ बेसिक लॉ। तो आपको अब थोड़ा सा हिस्ट्री पता लग गया कि आर्टिकल 23 जो बेसिक लॉ है उसी के तहत हांगकांग ने बोल दिया कि हम भी अपना national security law of Hong Kong बनाएंगे। क्लियर है यहां तक? कोई डाउट तो नहीं है? आगे बढ़ सकते हैं हम लोग।
ठीक है, बहुत बढ़िया। हम लोग आगे देखते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे लिखा कि चाइना इंसिस्ट तिब्बत, अब चाइना तिब्बत को इंसिस्ट करता है, has been part of its territory for the centuries. Also it had barred foreign journalist from the visiting Tibet since 2008 when the region experienced a wave of protest. Clear है? नेक्स्ट पॉइंट आया कि फ्रॉम 1912, 1912 तक until the founding of the People's Republic of China in 1949, क्या होता है, no Chinese government exercise control over what is today's China's Tibet autonomous region. अब कंसेप्ट देख लें, 1949 से पहले कोई भी नो चाइनीज गवर्नमेंट ने कभी एक्सरसाइज नहीं किया, कंट्रोल किया जो अब हो रखा है किसके ऊपर, चाइना's तिब्बत ऑटोनॉमस रीजन के ऊपर। अगेन डाटा इंपॉर्टेंट है, याद रखें ये भी चीज आपके लिए इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे लिखा है ना जर्नलिस्ट कि China insist Tibet has been part of its territory for the centuries. अरे इसी के लिए तो लिखा गया था कि Arunachal Pradesh is also considered as the part of the South Tibet, और साउथ तिब्बत किसके अंडर है, चाइना के अंदर। तो ये इंडिया का रोल भी आ रहा है इसके अंदर, तो याद रखें। क्लियर? तो यहाँ पे लिखा कि अगेन मैं यहाँ पे अब Prelims प्लस Mains दोनों के लिए लिखता हूं। यहाँ पे लिखा ना the fourteen Dalai Lama continue to head the Tibetan government. अब जो दलाई लामा है वो आज भी कंटिन्यू करते हैं तिब्बतन गवर्नमेंट इन एग्जाइल के तौर पर फ्रॉम मैकलॉडगंज। अरे मैकलॉडगंज किसका हिस्सा है, ये आता है भारत की तरफ, a suburb of Dharamshala India which coordinates political activities for the Tibet in India. Concept है China has also not responded to the USA request to set up a consulate in the regional capital Lhasa. बहुत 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 इंपॉर्टेंट रहेगा आप लोगों के लिए ये चीजें। इंडिया का क्या रोल है, इंडिया ने क्या अपना परफॉर्मेंस दिया इसके अंदर और इंडिया क्या सोचता है। क्लियर यहां तक? आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आया और ये देखें आप लोग, this your Tibet and this is your China. Clear? यहां पे लिखा कि सिंस द 1959 अब uprising, the central government of China has been steadily tightening its grip on the Tibet. तो उन्होंने ग्रिप मतलब एक होता जकड़ लिया तिब्बत को। The access to the Tibetan region is vital to keep track of human as well as environmental abuses by the China. Clear? Also, the stability of the region is important as it is a source of major rivers of Asia. अब कंसेप्ट यहां पे उठ गया। अरे आप लोगों ने अगर रॉ मटेरियल को, सोर्सेस को ही अपने अंडर कर लिया तो आप लोग तो दुनिया के अंदर सुपर पावर के रूप में अपने आप उभर के आओगे। क्यों चाइना तिब्बत के पीछे पड़ा हुआ है? एक तो टेरिटरी को लेकर और एक तिब्बत के अंदर की ही तो क्या है, मेजर सोर्स ऑफ रिवर्स का पार्ट है। अरे हमारे पास इंडस नदी कहां से आती है? तिब्बत से आती है। ब्रह्मपुत्र नदी कहां से आती है? तिब्बत से आती है। इवन आपकी सतलुज कहां से आती है? अरे वो भी तिब्बत से आती है। कैलाश मानसरोवर लेक वो कहां पे? तिब्बत पे है। माउंट Mount Everest, Mount K two, तो बहुत बड़ी बड़ी पीक्स, तो उसका पार्ट भी आपको तिब्बत के अंदर ही देखने को मिल जाएगा। हालांकि नेपाल में भी ये चीजें तो ठीक है ना, बट फुट हिल्स के अकॉर्डिंगली मैं तिब्बत भी बोल सकता हूँ, कोई डाउट तो नहीं है। आगे बढ़ते हैं, यहां पे लिखा कि China has continued systematically to obstruct travel to Tibetan Autonomous Region and other Tibetan areas by USA diplomats and other officials, journals, tourists, while Chinese officials and the other citizens enjoy far greater access to the United States. अब ये कंसेप्ट आप लोग यहाँ पे देखें, डाटा इंपॉर्टेंट रहेगा यहाँ पे आप लोगों के लिए कि चाइना ने क्या रोल प्ले किया और यूएसए ने क्या बैन किया वहां पे, ठीक है। नेक्स्ट आया कि यूएसए अनाउंस, अब यूएसए ने भी क्या अनाउंस कर दिया, वीजा रेस्ट्रिक्शंस कर दिए चाइना की सरकार के ऊपर and Chinese community party officials के ऊपर, ठीक है। Determined to be sustain sorry substantially involved in the formulations or the executive of policies related to access for the foreigners to the Tibet area. अब यूएसए ने रेस्ट्रिक्शंस लगा दी चाइना की सरकार के ऊपर या फिर चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी के ऊपर, वो ऑफिशियल्स के ऊपर जिन्होंने वो फॉर्मूला को एग्जीक्यूट किया, पॉलिसीज को एग्जीक्यूट किया, ताकि जो फॉरेनर्स हैं वो तिब्बत के एरिया में असेस ना कर पाए। Pursuant to the reciprocal access to the Tibet Act 2018. Again, data most important. Even furthermore, USA has also committed to work to advance the sustainable economic development, environment conservation and the humanitarian conditions of Tibetan community. अब यूएसए ने भी तिब्बतन कम्युनिटी के लिए क्या प्रोमिसेस किए वो आपके सामने हैं within China and abroad. USA funding, अब यूएसए ने जो फंड्स ग्रांट किए तिब्बतन्स को, तिब्बतन्स के इश्यूज को लेकर for the fiscal year 2021 has been proposed to the 17 million dollars and the 1 million dollar for the special coordinators for the Tibetan issue. Again data important आप लोगों के लिए, ठीक है। यहां पे लिख लेते हैं कभी-कभी यूपीएससी वाले कि अदर कंट्रीज का क्या रोल प्ले किया गया तिब्बत के इशू को लेकर, याद रखें ये चीज आप लोग, ठीक है। यहां पे लिखा कि China has express firms opposition to USA visas restrictions moves urge the, अब उन्होंने चाइना ने क्या अर्ज कर दिया यूएसए को to immediately stop the interfering in the China's internal affair. China ने बोल दिया यूएसए को कि हमारे इंटरनल अफेयर्स के अंदर आप लोग इंटरफेयर करना बंद कर दो थ्रू तिब्बत रिलेटेड इश्यूज। अब कंसेप्ट देख लें क्यों यूएसए ने फंड्स को ग्रांट कर दिया तिब्बत के इश्यूज को लेकर, तभी चाइना ने भी रिलीज कर दिया कि आप लोग इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट्स के अंदर इंटरफेरेंस करनी बंद कर दो, ठीक है। कहते China has also suggested the USA, अब चाइना ने सजेशंस भी दी यूएसए को to avoid the further harming China USA relations, communications and the cooperations between the two countries. Clear?
यहां पे लिखा नेक्स्ट न्यूज आती है हमारी आज की, global response to the China security law on the Hong Kong. ये आपका इंपॉर्टेंट है जीएस पेपर टू को लेकर। अब आ गया वही कंसेप्ट कि what do you mean by national security law on the Hong Kong. अरे हमने ये पढ़ा था कि 1997 में ब्रिटिशर्स से आज़ादी लेकर हांगकांग को बोल दिया गया था कि Hong Kong is a part of China. But Hong Kong ने क्या कर दिया, हांगकांग ने बोल दिया था एक हमने एग्रीमेंट लिया और वो एग्रीमेंट किसके आधार पे था, वो बेस था मिनी कॉन्स्टिट्यूशन के आधार पे कि हांगकांग को भी हम लोग एक कंट्री बोल सकते हैं। अब वो था आर्टिकल 23 ऑफ बेसिक लॉ, जिसके आधार पे हांगकांग को हमने एक कंट्री बोल दिया था। क्लियर है यहां तक? हम लोग आगे बढ़ सकते हैं, आगे देखते हैं। यहां पे लिखा कि सेवरल कंट्रीज हैव प्रपोज, अब कई देशों ने प्रपोज कर दिया मेजर्स को to protect the Hong Kong residents fleeing potential political persecutions from the China's new national security law. अब कंसेप्ट है चाइना का कौन सा नया नेशनल सिक्योरिटी लॉ आ चुका है आप लोगों के लिए, उसके ऊपर भी थोड़ा सा डिस्कस होगा। अब अब what do you mean by, यहां पे लिखा है ना China's new national security law, तो आप बस बने रहे मेरे साथ, इसके ऊपर भी हम लोग एक डिस्कशन कर लेते हैं, छोटा सा डिस्कशन करते हैं। यहां पे लिखा नेशनल सिक्योरिटी लॉ, अब इसके तहत क्या चीज है देखें एक बार। यहां पे लिखा कि अलाउ करता है ये नेशनल सिक्योरिटी लॉ पावर करता है चाइना को, इट अलाउ किसको, बीजिंग को, to draft national security law for Hong Kong. अरे कंसेप्ट देख लें अब आप लोग, बीजिंग को पावर कर दिया जो चाइना ने नया सिक्योरिटी लॉ बनाया कि आप लोग नेशनल सिक्योरिटी लॉ जो हांगकांग के लिए वो फिर से बनाएं, ठीक है ना, and also operate its national security organs, ठीक है। अब इसी के तहत क्या है, बेसिक लॉ अलाउ करेगा, अलाउज हांगकांग, क्या अलाउ करेगा, Hong Kong to enjoy executive, legislative, independent judicial power including that of final adjudications bearing matters of defense and foreign affairs. तो my dear students, आपको अब थोड़ा सा क्लैरिटी होना चाहिए। जब लिखा है ना कि China new national security law, तो उसके अकॉर्डिंग क्या चीज है और पहले national security law for the Hong Kong क्या चीज थी, अब इन दोनों के बीच में समानता क्या है, डिफरेंस क्या है, वो आपको क्लियर हो गया होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, कंटिन्यू करते हैं इस, इस सेशन को, देखते हैं आगे। यहां पे देखते हैं, ये लिखते हैं कि China's new security law criminal sorry criminalizes what it deems sessions, subversions, terrorism, collusions with the foreign country. ये हमने पहले भी पढ़ा था, आज ही पढ़ा और क्लियर। यूनाइटेड किंगडम रिस्पॉन्स, अब यूके का क्या रिस्पॉन्स है इस चीज को लेकर, वो बोलते हैं कि it has described the security law as a clear and serious violation. अब कंसेप्ट है कि साफ साफ तौर पर और बहुत ही सीरियसली वायलेट किया जा रहा है किसको, 1984 साइनो ब्रिटिश ज्वाइंट डिक्लेरेशन को। बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा डाटा ये आप लोगों के लिए, रिक्वेस्ट करता हूं ये डाटा लिख कर लिख लो, इवन PDF अब आप निकालोगे प्रिंट आउट उसको मार्क कर लो। Under which it handed back its colony to China in 1997। अब कंसेप्ट आ गया ना, चाइना को 1997 में जो ब्रिटिशर्स ने दिया था, तब जो ब्रिटिश का क्या रिस्पॉन्स है। नेक्स्ट आया, under the joint declaration China had promise to maintain. अब चाइना ने क्या प्रॉमिस कर दिया, वो मेंटेन करके रखेंगे हांगकांग के capitalist and more open political system for the 50 years. Under किसके, under one country two system. अब चाइना ने बोल दिया है कि हम देश एक होंगे बट सिस्टम दो होंगे, चाइना का अलग होगा, हांगकांग का अलग होगा, बट कंट्री एक है। अरे इन्होंने ये क्यों बोल दिया वन कंट्री टू सिस्टम? उन्होंने चाइना का मेन मुद्दा क्या है, मेन एम क्या है, ऑब्जेक्टिव क्या है, उसने अपने टेरिटरी को बढ़ाना है। वो जैसे तिब्बत में आया वैसे वो हांगकांग को भी लेना चाहता है। अब लिखा अम्ब्रेला मूवमेंट की गई थी, the umbrella movement was series of protest in 2014 में जो किया गया वो सीरीज थी प्रोटेस्ट की। क्यों किया गया? Call for more transparent elections for the city's chief executive. Clear. In 2019 protest erupted in Hong Kong, जो 2019 में, आज से दो साल पहले हांगकांग में फिर से प्रोटेस्ट अब शुरू हो चुके थे over a proposed bill to allow extraditions to the mainland China. कहते इट हैज डिसाइडेड, अब ये डिसाइड किया गया to offer British citizenship to around 3 million residents of the Hong Kong. Clear.
नेक्स्ट पॉइंट था, it is also rethinking its provision decision to allow Huawei. अरे चाइना की एक कंपनी है जो 5G के ऊपर बहुत बड़ा योगदान देती है, to involve in the development of the Britain's 5G infrastructure. My dear students, आपको यहां तक कोई डाउट है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में आप लोग जरूर लिखकर बताएं। क्लियर है? अब ताइवान का क्या रिस्पॉन्स है? कहते हैं Taiwan, it has open the Taiwan Hong Kong service and exchange office. अब क्यों? ताकि हेल्प हो सके facilitate asylum for the people fleeing the Hong Kong. Taiwan was the first state which pledged to support the Hong Kong. Again important, ये डाटा इंपॉर्टेंट है, इस तरीके का डाटा हमें चाहिए। Resident seeking asylums in the May 2020. Even China also claimed Taiwan to be a, अब चाइना बोलता है कि ताइवान भी चाइना का पार्ट है, and threatened to use force to take over the islands. ठीक है, चाइना हैज प्रपोज्ड, अब चाइना ने प्रपोज किया ताइवान को that it follow one country two system. अब इसने हांगकांग को तो बोल दिया कि एक देश दो सिस्टम, अब ये ताइवान को भी बोलता है कि आप लोग भी इसके अंदर आ जाए कि one country two two system के अंदर model to unite with China, ताकि वो ताइवान भी आपका चाइना से जुड़ जाए। अब but Taiwan rejected any idea, but Taiwan ने बोल दिया हमें ये मंजूर नहीं है uniting with the mainland China. Clear? हम लोग आगे बढ़ सकते हैं। बस आप लोग कोई भी डाउट रहता है ना, कोई भी किसी भी तरीके का, तो आप लोग कमेंट सेक्शन में आप जरूर लिखें। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आया द यूएसए हैज पास, अब यूएसए ने पास किया एक बायपार्टिसन बिल। क्यों? Sanction Chinese official who violate Hong Kong freedom, बिल्कुल ठीक है। इवन ऑस्ट्रेलिया ने भी कंसीडर किया, ऑफर किया हांगकांग रेजिडेंट्स को कि temporary protection visas that will allow refugee to live in the country for up to 3 years. Important, important. आप लोग कंसेप्ट देखें बाकी कंट्रीज ने किस तरीके से आगे बढ़कर हांगकांग की हेल्प करना चाह रहे हैं। अब जापान क्या बोलता है? Japan said it is serious concern about China's decision toward the Hong Kong. अब भारत क्या बोलता है? कहते हैं India has keeping a close watch on the recent developments in the Hong Kong. Clear है? आगे बढ़ते हैं। चाइना का रिएक्शंस क्या है? कहते हैं इट हैज सेड, अब चाइना बोलता है कि security law issues is purely China's internal affair. China बोलता है कि ये तो चाइना का इंटरनल अफेयर है, अब कोई भी विदेशी country, foreign country has no right to interfere. Clear है? Next point, it has condemned the UK citizenship offer to Hong Kong and warned the UK for the serious consequences. अब उसने वार्न भी कर दिया यूनाइटेड किंगडम को कि इसके बहुत ही सीरियस कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं कि अगर आप लोग यूके वाले सिटीजनशिप देंगे हांगकांग को।
It has said that UK's U-turn on its Huawei decision would damage the UK's image as an open business-friendly environment. It has accused Taiwan administration of nurturing a separatist plot in the Hong Kong and warned for the military responses. Clear है? तो ये आपके चाइना के रिएक्शंस आए हैं। क्लियर है यहां तक? हम लोग आगे बढ़े। ओके, हम अपनी नेक्स्ट न्यूज पे चलते हैं। आज की हमारी नेक्स्ट न्यूज रहेगी कि Indian railway to use more renewable energy, और ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है जीएस पेपर टू के लिए एंड जीएस पेपर थ्री के लिए। स्टूडेंट्स क्लियर है? शुरू करें, बढ़िया है। तो यहां पे लिखा भारतीय railway, Indian railway has decided to be self reliant. अरे क्यों? अरे आत्मनिर्भर भारत के अंदर ना, for its energy need by utilising vacant land for the renewable energy projects. Most important, पहले ही बोल दिया। यहां पे लिखा कि इट यूटिलाइज सोलर एनर्जी। अब रेलवे मंत्रालय, रेलवे सोलर एनर्जी को यूज करेगा ताकि वो मीट कर सके ट्रैक्शंस को। कौन सा? एक्शन ऑफ ड्रॉइंग और pulling some over surface power requirements के लिए। कहते हैं इन जनवरी 2020 इट वाज अनाउंस, एक अनाउंसमेंट किया गया दैट एंटायर नेटवर्क, पूरे नेटवर्क किसका? भारतीय रेलवे का, will run on electricity by the 2024। Data बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा मेंस प्लस Prelims पर्सपेक्टिव के लिए। ये अनाउंसमेंट किया गया था कि 2024 तक पूरा भारतीय रेलवे आपका इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर आ जाएगा and become a net zero emission network by the 2030। Clear है? कोई डाउट तो नहीं है आप लोग को? हम लोग आगे बढ़े। Okay students, what do you mean by RE? कोई बताएगा? रिन्यूएबल एनर्जी। देखें, एक बहुत ही सिंपल सी डेफिनेशन रहती है। एक हम लोग यहाँ पे फ्लो चार्ट अगर बनाएं रिन्यूएबल एनर्जी का, अब कंसेप्ट देखें आप लोग यहाँ पे, मैं यहाँ पे बोलता हूं मेरे पास आ गई सोलर एनर्जी। आप कंसेप्ट देखें बस, अगर ये मेरे पास सोलर एनर्जी है तो मैंने बोल दिया टेन गीगावाट्स। क्लियर? अब मैंने आगे और बढ़ा, मैं आगे और बढ़ता गया तो मैंने यहां पे बोल दिया विंड एनर्जी। ये मेरे पास कितनी आ जाएगी? सिक्सटी गीगावाट्स की आ जाएगी। क्लियर है? नेक्स्ट और आगे बढ़े हम लोग, फिर हमने यहां पे क्या लिख दिया? बायो पावर एनर्जी, और वो कितनी आ गई? ये आ गई हमारे पास टेन गीगावाट्स की। क्लियर है? देन आफ्टर, देन आफ्टर यहां पे मैंने क्या लिख दिया? स्मॉल हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स, जो छोटे-छोटे हाइड्रो के बेसिस के ऊपर पावर रहेंगे, प्रोजेक्ट्स रहेंगे, वो कितनी उत्पाद कर रहे हैं, 5 गीगावाट्स की एनर्जी प्रोड्यूस कर रहे हैं। तो ये वाले का सारे का सारा फ्लो चार्ट हम लोग रिन्यूएबल एनर्जी को बोल सकते हैं, रिन्यूएबल एनर्जी। तो this is a basic definition of your renewable energy जो हम लोग भारतीय रेलवे के अंदर यूज करने जा रहे हैं। क्लियर है ना? बढ़े आगे। ओके, हम लोग आगे चलते हैं और यहां पे लिखा कि Indian railway is adopting an innovative concept. अब भारतीय रेलवे ने एक्सेप्ट अडॉप्ट किया innovative concept of installation of solar projects along the operational railway lines. बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट आया railway energy management company limited है जो, वो वर्क करेगी continuously to further proliferate the use of solar energy on the mega scale. Most important data. अरे वो कौन सी लिमिटेड कंपनी है? Railway energy management company limited है। क्लियर? अब विद दीज मेगा इनिशिएटिव्स, अब इतने बड़े बड़े जो भारतीय रेलवे लेकर आई है इनिशिएटिव्स को कि railway is leading India's fight against the climate change. अब भारत ये इनोवेटिव लेके आने के कारण भारत आपका क्लाइमेट चेंज के अंदर भी लड़ पाएगा। And taking significant steps toward meeting the ambitious goals. वो कौन कौन से हैं कि हमें नेट जीरो कार्बन डाइऑक्साइड को एमिशन करना है, ऑर्गेनाइजेशन है, एंड और भी क्या है, meeting India's intended national determined contribution target को भी हमने अचीव करना है। क्लियर है? अच्छा, यहां पे एक चीज याद रखें, जो कार्बन एमिशन 2019 में हुआ वो था 2% लेस देन एमिशन इन 2018। क्लियर है यहां तक? बढ़े आगे। नेक्स्ट आता है कि this would also help in, अब ये आपको हेल्प करेगा making Indian railway a complete green mode of transportation. अरे इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और इवन आत्मनिर्भरता के ऊपर भी कि energy self sufficient transport organisation. यहां पे लिखा कि जो एनर्जी प्रोक्योरमेंट होती है वेरियस सोलर प्रोजेक्ट्स जो अभी हमने देखे पीछे, like 3 megawatt power solar plant जो सेटअप किया गया मॉडर्न कोचेस फैक्ट्रीज के ऊपर जो रायबरेली में है। इवन आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ट्रेन्स के बिल्कुल रूफ पे भी सोलर पैनल्स को लगाया गया, इंस्टॉल किया गया, about 100 megawatt roof top solar system on the various station and building of the railways. Clear है स्टूडेंट्स यहाँ तक? आगे बढ़ते हैं। आप लिखा एक प्रोजेक्ट लगाया 1.7 मेगावाट का नियर बिना ट्रेंक्शन सब स्टेशन, बिना कहां पे आपका मध्य प्रदेश में, कनेक्ट करता है directly overhead traction system will be commissioned shortly. Clear? तो ये आपके डाटाज हैं यहाँ पे कि कितना प्रोजेक्ट कहां पे लगा है, भारतीय रेलवे ने लगाया, क्योंकि हमने ग्रीन मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन शुरू करना है, आत्मनिर्भरता मतलब सेल्फ सफिशिएंट ट्रांसपोर्टेशन ऑर्गेनाइजेशन बनाना है जो।
नेक्स्ट आया कि this is a first of its kind, ये पहली बार हुआ है इन द वर्ल्ड, पूरे दुनिया में जो ऑथराइज किया गया भारतीय रेलवेज की तरफ से in collaboration with the BHEL, Bharat heavy electronic limited, एक पब्लिक सेक्टर है। It involve adoption of innovative technology. क्यों? अरे जो कन्वर्ट करेगा डायरेक्ट करंट को सिंगल फेस ऑल्टरनेटिव करंट में, for feeding directly to railway overhead traction system. बहुत इंपॉर्टेंट है ये आपका कि डीसी से एसी लेकर जाएगा, डायरेक्ट करंट से ऑल्टरनेट करंट, वो भी सिंगल फेस का, थ्री फेस का नहीं होगा, सिंगल फेस का होगा। कहते it can produce approximately 25 lakh units of energy annually, will save around 1.37 crores for the railway every year. अरे 1.37 crores हर साल भारत भारतीय रेलवे के बचेंगे। क्लियर है यहां तक? अब यहां पे एक न्यूज भी आई थी, उसकी कटिंग यूज की गई है कि कितना आपने ई रिसोर्सेज को यूज किया। Howrah has now taken the lead among all stations in India in generation of solar power. By 2020 plan start किए गए 30 मिलियन यूनिट्स को और 300 million watts of renewable energy. Clear है यहां तक? तो ये रहा आपका हावड़ा स्टेशन। नेक्स्ट आया ओवरहेड ट्रैक्शन सिस्टम क्या है? कहते एक ऐसा ट्रैक्शन सिस्टम है जो propulsion of vehicles in which tractive या फिर driving force is obtained from the various device such as diesel engine, steam engine, electric motor. कहते हैं when the power supply is drawn, जब पावर मिल जाएगी, बन जाएगी ओवरहेड लाइन से, it is called overhead traction system. अरे हम लोग देखते हैं ट्रेन जाती है, ऊपर से एक इस तरीके से ट्रैक लगा होता है और वो इलेक्ट्रिसिटी को कंज्यूम करती जाती है। तो this is your overhead traction system. Clear है स्टूडेंट्स यहां तक? तो मैं आज का सेशन यहीं तक खत्म करता हूं। जैसा कि आपने अभी देखा है, हमारे पास आगे भी और न्यूज़ पड़ी है, बट टाइम परमिट नहीं कर रहा हमें, तो आप लोग बस मेरे साथ बने रहें और हम लोग इसी तरीके से कवर अप करते जाएंगे। और मैं आशा करूंगा कि आपको ये वाला सेशन भी काफ़ी अच्छा लगा होगा। तो बस फ्रेंड्स, इसको ज़्यादा से ज़्यादा रिव्यू करें और शेयर करें। Thank you friends.